अपनाएं ये पांच टिप्स सदा बहार रहेगी सेहत भाग दौर भारी इस जिंदगी में हम अक्सर सेहत को भूजाते हैं, इसका खयालता बाता है जब हमें कोई रोग घेर लेता है लेकिन कुछ ऐसे खास उपाई भी हैं जिन्हें अपना कर हम शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं वर शर्ते हम उनका निया में तुरूप से पालन करें एक, रोज एक खंटा व्यायाम करना फिट रहने के लिए आपको पसीना बहाने की आदत डालनी चाहिए सुबह या शाम का फिटनेस रूटीन बनाईए अगर समय नहीं है तो घर पर ही स्कीपिंग के आयोगा आदी कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि व्यायाम का यह समय एक घंटे से काम न हो नियमित व्यायाम सेहट्डियां वमास पेश्या मजबूत होती है 2. दिन भर में दो घंटे से ज्यादा स्क्रीन नहीं देखना दिन में दो घंटे से ज्यादा किसी भी स्क्रीन को मत देखे क्योंकि ऐसा करना एक लथे और समय के साथ-साथ सेहत से भी खिलवाड है लेकिन अगर ऐसा करना भी पड़े तो एक एक खंटाई के अंतराल में अपनी सीट से उठते रहें, दिन में दो से तीन बार आँखों को ठंडे पानी से धोएं 3. तीन बार दूद्या उससे बने उत्पादों का प्रयोग करें यदि आप दिन भर में अधिक्तम तीन बार दूद्या उससे बने उत्पादों को लेते हैं तो आपको विटिमिन, मिनरल्स और प्रोटीन आसानी से मिल जाते हैं इनसे शरीर को कैल्शिम मिलता है जिससे हमारी हद्या मजबूत होती हैं और मान स्पेशियों को ताकत मिलती है 4. दिन में कम से कम चौथी टर पानी पीए सर्दी के दिनों में पानी पीना भूल जाते हैं तो दफ्तर या स्टाडी की टेबल पर ही बोतल भर कर रख ले, खोद को हाइडरेट रखेगे तो शरीर में ताजकी और उर्जा का स्तर बना रहेगा पर्याप्ट पानी से ब्लाद सेकुलेशन में सुधार होता है विश्व स्वास्थे संगठन के अनुसार हेल्दी रहने के लिए हमें दिन भर में तीन से पान्च बार सब्जियों और फलों की थोड़ी थोड़ी मात्रा जरूर खानी चाहिए, इससे केंसर और रिदे इन रोगों का खत्रा कम होता है अपनाएं ये पांच टिप्स सदा बाहर रहेगी सेहत भाग दौर भारी इस जिंदगी में हम अक्सर सेहत को भूजाते हैं, इसका खयाल ता बाता है जब हमें कोई रोग घेर लेता है लेकिन कुछ ऐसे खास उपाई भी हैं जिन्हें अपना कर हम शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं वर शर्ते हम उनका नियमत रूप से पालन करें एक, रोज एक घंटा व्यायाम करना फिट रहने के लिए आपको पसीना बहाने की आदत डालनी चाहिए सुबह या शाम का फिटनेस रूटीन बनाईए अगर समय नहीं है तो घर पर ही स्कीपिंग या योगा आदी कर सकते हैं लेकिन ध्यान रहे कि व्यायाम का यह समय एक घंटे से काम न हो नियमत व्यायाम सेहट याव मास पेश्या मजबूत होती है 2. दिन भर में 2 घंटे से ज्यादा स्क्रीन नहीं देखना दिन में 2 घंटे से ज्यादा किसी भी स्क्रीन को मत देखे क्योंकि ऐसा करना एक लथे और समय के साथ-साथ सेहत से भी खिलवाड है लेकिन अगर ऐसा करना भी पड़े तो एक एक खंटाई के अंतराल में अपनी सीट से उठते रहें, दिन में दो से तीन बार आँखों को ठंडे पानी से धोएं 3. तीन बार दूद्या उससे बने उत्पादों का प्रयोग करें यदि आप दिन भर में अधिक्तम तीन बार दूद्या उससे बने उत्पादों को लेते हैं तो आपको विटिमिन, मिनरल्स और प्रोटीन आसानी से मिल जाते हैं इनसे शरीर को कैल्शिम मिलता है जिससे हमारी हद्या मजबूत होती हैं और मान स्पेशियों को ताकत मिलती है 4. दिन में कम से कम चौथी टर पानी पीएं सर्दी के दिनों में पानी पीना भूल जाते हैं तो दफ्तर या स्टाडी की टेबल पर ही बोतल भर कर रख ले, खोद को हाइडरेट रखेगे तो शरीर में ताजकी और उर्जा का स्तर बना रहेगा पर्याप्ट पानी से ब्लाद सेकुलेशन में सुधार होता है विश्व स्वास्थे संगठन के अनुसार हेल्दी रहने के लिए हमें दिन भर में तीन से पान्च बार सबजियों और फलों की थोड़ी थोड़ी मात्रा जरूर खानी चाहिए इससे केंचा और रिदेन रोगों का खत्रा कम होता है